इस वक्त मैं हूँ पेतॉंग बीच पर जो कि फुकेट का सबसे फेमस बीच है पेतॉंग बीच के कारण यहां का आसपास का एरिया भी पेतॉंग के नाम से जाना जाता है यह यहां का सबसे फेमस टूरी स्पॉर्ट है ये बीच फेमस है यहां के वाटर स्पोर्ट्स के लिए और यहां के साफ पानी के लिए आपको 24 गंटे यहां पर टूरिस्ट की चहल पहल दिखाई देगी Phuket Thailand में बसा एक छोटा सा आइलेंड है और यहां का बहुत ही फेमस टूरिस्पोर्ट है हर साल दुनिया बर से यहां पर बहुत ही बड़ी मात्रा में टूरिस्ट अपनी चुटिया मनाने आते है Phuket जाना जाता है यहां के बहुत ही साफ पानी वाले बीचिस के लिए यहां पर आसपास बने कुछ छोटे छोटे आइलेंड के लिए और यहां की नाइट लाइफ के लिए पेतॉंग टूरिस्ट की सबसे फेवरिट जगा है क्योंकि यहां पर इस खुबसूरत बीच के अलावा भी बहुत कुछ है बीच पर वाटर सबस के लिए कई सारे आप्शन्स हैं जो आपको यहां पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएंगे दुनिया भर से लोग यहां पर चुटिया मनाने आते हैं और कुछ लोग घंटो भर बीच पर सन बात लेते हैं पटांग बीच से बिलकुल सामने है बांगला रोड वॉकिंग स्ट्रीट जो की यहां का सबसे होट nightlife party destination है और बीच के आसपास का पूरा आइरिया nightlife के लिए जाना जाता है इस वक में हूँ बांगला रोड वाकिंग स्टीट पर जो कि पितों बीच के बिलकुल सामने बना एक रोड है ये एक किनोमेटर से भी छोटा रोड है पर ये पुकेट का सबसे फेमस रोड है क्योंकि ये यहां का सबसे बड़ा इस वक बांगला रोड पर आम दुकाने और शौपिंग मार्केट लगती है पर रात के वक ये रोड नियॉन लाइटिंग, लावड मुजिक और बहुत ही बड़ी मात्रा में टूरिस से जगमगार उड़ता है तो एक बार फिर से मैं आ गया हूँ पांगला रोड पर जो कि पुकेट का सबसे बड़ा नाइट लाइफ पार्टी रेस्टिनेशन है शाम से लेके सुबहा तक यहां पर किसी भी प्रकार के वाहनों के लिए नो एंट्री है इसलिए इसे बांगला रोड वाकिंग स्ट्रीट कहा जाता है तो अब तक पर जितना गुमा हूँ इपने भी कंट्री ने की लिए लोग वहांगल के जानवरों को खाते होए देखा है बसक्पर और आज तक किसी को मगरमस कौते होच बड़े नहीं देखा किया यहां पर जो magearmus को खाते है बड़ी निखने की की अरगा गड़ीन है तो इतमत मेरे नादे वों है, यहाँ आपर यह भगरमच देचते हैं तो इसके अरगाइट थेखना इस यह जिए इफेखने कर पार एंगले तो इसलिए जादा वाती कर पार है रात के वक्त यहां पर आपको सब लोग फुल सेलिबरेशन और इंजॉइमेंट के मूड में दिखाए देंगे अब मैं पहुंच गया हूँ पितॉंग बीच पर एक बार फिर से रात के गरीब 11 बज़े है पर अगर आप देखे तो इस वक्त भी पितॉंग बीच पर काफी सारे टूरिस नजर आ रहा है खास करके बांगला रोड नजदीक होने के कारण पेतॉंग बीच पर रात के वक्त भी टूरिस की चहल पहल लगी रहती है वाकिंग स्टीट के आसपास भी आपको ज्यादातर टूरिस दिखाए देंगे चूंकि ज्यादातर होटेल्स, रेस्टोरेंज और शॉपिंग मार्केट्स इन्ही सभी रोड्स पर बनी हुई है आज का मेरा दिन बहुत ही शांदार रहा, अब वक्त है होटेल वापस जाकर आराम करने का, क्योंकि कल सुबह जल्दी उठकर मुझे फीफी आईलेंड पर जाना है